तो आइए अब आगे जानते हैं चौथी गलती के बारे में, जो है कि कोई बैकअप प्लान ना होना। ये 10X Rule हमेशा ही चैलेंजेस के साथ आते हैं। किसी भी टाइम अगर आपका प्लान फेल हो जाए तो पहले से उसके लिए आप तैयार रहे। जैसे कि कोई बैकअप प्लान जरूर रखे कि कुछ भी आपके अकॉर्डिंग ना हो तो एटलीस्ट वो प्लान आपके काम आ सके, और बेस्ट की उम्मीद रखे, लेकिन साथ ही किसी भी फेलियर के लिए हमेशा तैयार रहे। मेरा वो दोस्त जिसके बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, वो अपने कॉम्पिटिटर्स को पछाड़ना चाहता था, फिर से बिजनेस में कम बैक कर सकता था अगर उसके पास कोई धांसू सा बैकअप प्लान होता तो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वो इस रेस में पीछे रह गया। तो आइए अब आगे जानते हैं कि हमें और क्या समझने की जरूरत है। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा और समझना होगा Massive Action क्या है। अब तक आप समझ गए होंगे कि डेयरिंग गोल्स पर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है, मगर बात यहीं पर खत्म नहीं होती। सच तो ये कि डेयरिंग गोल्स होने के बावजूद भी ऐसा हो सकता है कि आप कुछ भी अचीव ना कर पाएं अगर आप लेवल ऑफ एक्टिविटी और लेवल ऑफ ऑपरेशन को कंसीडर नहीं करते हैं। इस बात से मेरा मतलब ये है कि गोल्स अचीव करने के लिए जो एक्शन होंगे वो आपको पता होने चाहिए। जैसे कि आप तब तक वर्ल्ड के बेस्ट मैथमेटिशियन नहीं बन सकते जब तक इसके लिए क्या करना है ये बात आपको पता ना हो। याद है आपको मेरी वो स्टोरी जो मैंने आपको सुनाई थी अपने हाई स्कूल के दिनों की, जब मैं पूरी क्लास में टॉप करना चाहता था। याद है मैंने आपको कहा था कि मैं ये गोल कभी अचीव ही नहीं कर पाया क्योंकि मैंने इसके लिए कोई बड़ा एक्शन नहीं लिया था। अब यहाँ पर बेस्ट स्टूडेंट बनना गोल तो है, मगर अभी आप बेस्ट स्टूडेंट बने नहीं हैं, सिर्फ आपने गोल सेट किया है। इसके लिए किस लेवल का एक्शन चाहिए पहले तो इस बात को समझना जरूरी है, और मुझे लगता है कि आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। हमारा 10X Rule हमसे काफी हाई लेवल के ऑपरेशन की डिमांड करता है ताकि हम अपना गोल और अपने ड्रीम को अचीव कर पाएं। अगर आपने कभी भी कोई सपना देखा है तो उसे पूरा करने के लिए आपको एक Massive Action की जरूरत है। ग्रांट के हिसाब से एक्शन के चार लेवल्स होते हैं जो कि नीचे दिए गए हैं। सबसे पहला है कुछ भी ना करना लेवल, मतलब ये कि आप इसके नाम से समझ गए होंगे। डूइंग नथिंग मतलब कुछ नहीं करना, और ये खुद में ही ना बड़ा मस्त रहने वाला लेवल है क्योंकि इसमें बंदा खुद से कुछ भी एफर्ट नहीं करता, बल्कि जो भी लाइफ उसे ऑफर करती है वो वही करता है। तो इस स्तर पर लोग शायद ही कभी सक्सेस के लिए कंसर्न रहते हो, उन्हें तो बस जो भी मिल जाए ना उसी में खुश रहते हैं। ऐसे लोगों का मेन कैरेक्टरिस्टिक होता है कि ये जरा भी मेहनत नहीं करते, जो जैसा चल रहा है चलने देते हैं। जैसे कि आपको एक एग्जाम्पल देते हैं, एक आदमी एक गरीब घर में पैदा हुआ, वो मरते दम तक गरीब ही रहा क्योंकि उसने अपनी सिचुएशन को बदलने के लिए कोई भी एफर्ट नहीं किया, कोई पेन नहीं लिया। तो देखा जाए तो इस तरह के लोग डू नथिंग लेवल में आते हैं। और आगे दूसरा है हाइडिंग लेवल। हाइडिंग लेवल के लोग सक्सेस से डरते हैं। जब सक्सेस की ओर सही स्टेप बढ़ाने का टाइम आता है तो ये लोग पीछे हट जाते हैं। ऐसा एक बार मेरे छोटे भाई के साथ हुआ। घर पर मेरा भाई बहुत अमेजिंग तरीके से फुटबॉल खेलता था, लेकिन स्कूल में ना वो कभी भी स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं करता था।
क्योंकि उसे खोने या हारने से ना बड़ा डर लगता था। वो बिल्कुल किसी बच्चे की तरह रोने लगता, बहुत गुस्सा हो जाता था और यही वजह थी कि वो अपनी पोटेंशियल किसी को भी नहीं दिखा पाया कि वो कितना ग्रेट प्लेयर था। अगर वो अपना टैलेंट सबको दिखा पाता तो क्या पता शायद किसी स्काउट में उसका सिलेक्शन हो जाता और वो आज इंटरनेशनल लेवल पर खेल रहा होता। तो सक्सेस की रोड पे चलते हुए एक चीज तो पक्के से आपको मिलेगी और वो है क्रिटिसिज्म। जी हाँ, हाइडिंग लेवल के लोग इसी क्रिटिसिज्म को अवॉइड करना चाहते हैं। क्या आपने कभी ऐसी सिचुएशन फेस की है कि कोई चीज पाने के लिए आपने अपना बेस्ट दे दिया हो और लोगों ने सबसे ज्यादा उसी पर कमेंट किया, उसी के बारे में बुरा भला कहा हो? तो मैं आपसे कहूँगा कि बिल्कुल हाँ, यही सक्सेस है, क्योंकि इसी में ही सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म मिलता है और इसीलिए लोग इस स्तर पर सबसे ज्यादा घबराते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर, जो है नॉर्मल लेवल, यानी कि यह हर किसी के लिए एक्सपेक्टेड लेवल होता है। यही वो स्तर है जहाँ पर ये सोसाइटी हमें देखना चाहती है। इस स्तर पर आप वही कर रहे होते हैं जो कि बाकी लोग करते हैं। अगर मैं दो घंटे से ट्रेनिंग कर रहा हूँ तो इसका मतलब है कि हर कोई दो घंटे ही ट्रेनिंग कर रहा होगा। इस स्तर में जब तक आप सोसाइटी के हिसाब से चलते रहते हैं, आपके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनने के लिए कोई भी मोटिवेशन कभी नहीं आ सकती। और अगर आप सोच रहे हैं कि आपको सक्सेस चाहिए, ये ऑर्डिनरी लाइफ नहीं चाहिए, तो डेफिनेटली ये स्तर, ये लेवल आपके लिए नहीं है। मेरे डैड भी इसी कैटेगरी के लोगों में आते हैं और आपको याद है कि मैंने उनके बारे में भी आपको बताया था कि वो अपनी प्रेजेंट पोजीशन से कितने सेटिस्फाइड रहा करते थे और रिटायर होने तक एक ही टाइप की लाइफ जीते रहे, रोज सेम काम करते हुए। तो एग्जैक्टली ये थी ऑर्डिनरी लाइफ।